नमस्कार, जय हिंद मित्रों, स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल भीमा चित्रा पर। आपके अपने channel Bheema Chitra study point पर आपको यहाँ पर मिलते हैं रिवीजन क्लास, मॉक टेस्ट और आपके लिए प्रैक्टिस सेट जो आपके एग्जाम को बेहतर बनाते हैं। तो चलिए आज का प्रयास, आज का जो टॉपिक है शुरू करते हैं आप लोगों के लिए। कैसा लगता है तो कमेंट में राय अपनी ज़रूर बताइएगा। भाई हम आपके लिए मेहनत करते हैं, प्रयास करते हैं कि आपका एग्ज़ाम अच्छे से हो, आप अपने एग्ज़ाम में सफल हों किसी भी कार्य में। बस ज़रूरत होती है अपने आप में एक आत्मविश्वास की, एक कॉन्फिडेंस की, ताकि आप जब ऐसा करेंगे तो आपका जो भी टारगेट होगा, जो भी लक्ष्य होगा, उस लक्ष्य को आप भेद पाएंगे, यानी कि आर पार कर पाएंगे। तो चलिए भीमा चित्रा चैनल के साथ जुड़े रहिए और आपका जो स्टडी मटेरियल है यहाँ से ग्रहण करते रहिए। और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करके तुरंत जुड़ जाएं और अपना अध्ययन अध्यापन शुरू करेंगे। और कंटिन्यूटी बहुत ज़रूरी है भाई। तो चलिए आज का जो टॉपिक है बाल विकास का है, ये रिवीजन क्लास चल रहा है पॉइंट के हिसाब से, जो आपके इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं। हम आपके लिए ऐसे तीन चार पाँच पाँच छः वीडियो अपलोड कर दिए हैं, जो भी सिद्धांत थे और इसके और भी पार्ट्स थे, और उनको आप देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। और भैया मैं एक चीज़ कहूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि जो भी नए वीडियो अपलोड हों आप तक पहुंचती रहें, आपका प्रिपरेशन अच्छे से होता रहे और आप अपने लक्ष्य को भेद कर पाएँ। तो चलिए आज का जो टॉपिक होने वाला है बहुत ही महत्वपूर्ण है, बस बने रहिए वीडियो के अंत तक। मैं ये कहूँगा कि अगर आप वीडियो के अंत तक बने रहेंगे तो समझो आप जो है इतिहास रचेंगे। किसी भी वीडियो को जो भी आप देखें, अगर लगता है देखने के एक दो मिनट तक देखने के बाद समझ में आ जाता है कि ये मैटर मेरे लिए है या फिर नहीं है, और जब ऐसा लगे कि भाई ये मेरे ही लिए है तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और जब आप देखेंगे तो आप किसी भी एग्ज़ाम को देंगे तो वहाँ भैया क्या करेंगे, आप इतिहास रचेंगे। जी बिल्कुल सही। तो चलिए आज का जो टॉपिक है आपका है विकास के विभिन्न सिद्धांत, तो उन सिद्धांतों के बारे में जानते हैं। तो पहला आपका है निरंतर का सिद्धांत। क्या भैया निरंतर का सिद्धांत, इसके बारे में जानते हैं। तो विकास की गति भिन्न होती है और विकास निरंतर का सिद्धांत जो है इस बात पर बल देता है कि व्यक्ति में कोई आकस्मिक परिवर्तन नहीं होता। यह कथन जो है, यह बात किसने कही थी? तो यह जो है कि स्किनर जी ने कहा था कि जो है व्यक्ति में इस बात का जो है बल देता है कि व्यक्ति में आकस्मिक परिवर्तन नहीं होता। और इसी चीज़ को जो है जानकारी दी आपके स्किनर महोदय ने।
तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट के साथ। आपका कुछ और इसमें है उसको भी जानते हैं कि व्यक्ति के विकास की जो प्रक्रिया है वो निरंतर चलती रहती है और इसकी गति कभी तीव्र तो कभी मंद हो जाती है। मतलब ये हमेशा कांस्टेंट नहीं बना रहता, स्थिर नहीं बना रहता। जैसे आपको पर्यावरण अच्छा मिल गया, कोई मोटिवेशन आपको करने वाला, उत्साहित करने वाला व्यक्ति मिल गया, तो जाहिर सी बात है आप उस क्षेत्र में जो भी कार्य कर रहे होंगे थोड़ा सा स्पीड बढ़ा देंगे, अरे यार ये ये तो बंदा बहुत सही कह रहा है, आपका मन उसमें लगेगा, इंटरेस्ट बढ़ेगा, रुचि होगी। जब किसी भी कार्य में रुचि होती है भैया तो वो कार्य बहुत ही अच्छा होता है। ये बिल्कुल सही है, आपने अनुभव किया होगा। तो कहने का मतलब ये है कि व्यक्ति की जो प्रक्रिया है, जो विकास की प्रक्रिया है वो निरंतर चलती रहती है, बट उसमें कंडीशन है कि वो कभी का मतलब स्थिर नहीं रहती है, वह अपरिवर्तनशील है। तो जीरो से तीन वर्षों में विकास की गति बहुत तीव्र होती है भैया, कितना बहुत तीव्र, यहाँ पर सबसे तीव्र गति से विकास होता है बच्चों में। और ग्यारह वर्ष के बाद जो है, यानी कि जो तीन से ग्यारह वर्ष का अवधि होता है, इसमें तो उनका विकास भैया बहुत तेज होता है सीखने का, ग्रहण करने का, और इसके बाद थोड़ा सा धीम हो जाती है। और बारह से अट्ठारह में विकास की गति पुनः फिर से तीव्र हो जाती है और अट्ठारह वर्ष के बाद उनका जो गति है विकास की वो मंद हो जाती है, यानी कि धीम हो जाती है। चलिए नेक्स्ट है आपका सिद्धांत कि विकास क्रम का सिद्धांत। पहला तो आपका था निरंतर का सिद्धांत, अब आपका नेक्स्ट भैया यानी कि दूसरा जो है वो आपका है कि विकास क्रम का सिद्धांत। तो आइए थोड़ा सा इसके अंदर भी घुसते हैं और इसके बारे में भी जानते हैं। तो जन्म के समय बालक रोना सीखता है और तीन माह का होता है तो गले से विशेष प्रकार की आवाज़ें निकालता है, और सात माह का शिशु जो है अपने माता पिता माँ आदि के शब्दों का जो है प्रयोग करना सीख जाता है। आपको पता ही होगा बच्चा सबसे पहले माँ को जो है पहचानता है और माँ के पास रहने की वजह से वो माँ को अधिक से अधिक सक्रिय देखता है। तो और भी बहुत सारी चीज़ हैं जो कि माँ के साथ ही उसका प्रक्रिया ज़्यादा होता है, तो माँ ही वो सबसे पहले बोलता है। और यह प्रक्रिया कब होता है भैया, सात माह का जो शिशु होता है वो आपका माँ शब्द बोलने लगता है, सात माह का, ठीक है। चलिए विकास जो है सामान्य से विशिष्ट की प्रक्रिया के द्वारा होता है, ठीक है। विकास जो है आपका वो सामान्य से विशेष यानी कि विशिष्ट की तरफ अग्रसरित होता है, बढ़ता रहता है। और विकास की जो सब अवस्थाओं में बालक की प्रतिक्रियाएं होती हैं वो विशिष्ट बनने से पूर्व सामान्य प्रकार की होती हैं। और यह कथन किसने कहा था, यह बात आप मतलब कि, किसने बताई थी, तो आपके हरलाक महोदय जी हैं। कौन है? हरलाक जी हैं। और नवजात शिशु जो होता है वो भैया क्या होता है कि किसी वस्तु को पकड़ने के लिए किसी विशेष अंग का प्रयोग करने से पूर्व अपने शरीर का जो है संचालन करता है। क्या करता है? अपने शरीर का संचालन करता है जब वो किसी भी चीज़ को पकड़ना चाहता है, जो नवजात शिशु होता है। चलिए एकीकरण का सिद्धांत भाई मैं आपसे कहूँगा कि जो पॉइंट आपको समझ में ना आए या फिर आपके मन में कोई क्वेश्चन पुटअप हो रहा है तो आप हमारे ईमेल आईडी पर पूछ सकते हैं Prajapati Bhim at the rate Gmail dot com पर, या फिर आप हमारे Facebook page Bheema Chitra YouTube channel को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी पूछ सकते हैं। और यहाँ आपके वीडियो के नीचे कमेंट वाला ऑप्शन तो होता ही है, तो आप कहीं से भी पूछ सकते हैं। प्रॉब्लम देखो तब होती है जब बंदा नहीं जानता और उसको अपने अंदर सहेज कर रखता है, जाने दो क्या पूछें, इग्नोर करता है। तो ये बहुत गंदी आदत है और ये ज़रूरी नहीं है कि यार सब एक ही बार में आ जाए। और आप अगर पूछते हैं तो डाउट्स हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा। सो गाइज़, कहीं भी प्रॉब्लम दिखे तो कमेंट करके ज़रूर पूछें, या फिर और आप जानते हैं कुछ तो बता भी सकते हैं। हम ऐसे स्टूडेंट का, ऐसे पढ़ने वालों का सम्मान करते हैं और उन्हें ऐसा जो है करने के लिए हम कहेंगे कि ये बहुत बढ़िया आदत है। तो चलिए अब आते हैं नेक्स्ट सिद्धांत पर। आपका नेक्स्ट सिद्धांत है भैया एकीकरण का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत है? तो एकीकरण का सिद्धांत है, इसके बारे में जानते हैं थोड़ा सा। इस सिद्धांत के अनुसार बालक सबसे पहले संपूर्ण अंग को चलाना सीखता है और उसके बाद जो है अंग के किसी भाग को चलाना सीखता है, फिर उसके बाद वह उन अंगों को एक साथ चलाना सीखता है। तो बालक जो होता है वो सबसे पहले क्या करता है, जो आपका एकीकरण का सिद्धांत है इसी के अनुसार बालक सबसे पहले संपूर्ण अंग को चलाता है। जैसे आप देखते होंगे कि बिस्तर पर कोई शिशु है, उसके सामने आप खिलौना या फिर कुछ भी टॉफ़ी चॉकलेट रख दीजिए तो क्या करता है कि पूरा उसको एक दो उंगली से नहीं पकड़ता, पूरा पंजे से पकड़ता है, यानी कि पूरा का पूरा अंग प्रयोग करता है। तो पहले बालक ऐसे ही करता है, उसके बाद वो धीरे धीरे सीखता है कि नहीं मुझे एक उंगली से पकड़ना है, दो उंगली से पकड़ना है। तो ये चीज़ होता है। तो बालक जो है पहले क्या करता है, संपूर्ण अंग को चलाना सीखता है, उसके बाद किसी भाग को और उसके बाद अंगों के साथ साथ चलना सीखता है। विकास में पूर्ण अंगों की ओर एवं अंगों से पूर्ण की ओर गति निहित होती है और विभिन्न अंगों का जो एकीकरण की गतियां हैं वो सरलता से सफल बनाता है। यह चीज़, यह बात किसने कही थी? तो ये आपके कुप्पू स्वामी जी ने कहा है, जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो गाइज इसको याद रखिए और बढ़ते रहिए, सफल होते रहिए। ये आपका जो भीमा चित्रा स्टडी पॉइंट है हमेशा कार्यरत है कि सभी भाई सभी बहन अपने कार्य में सफल हों और अग्रसर हों, जो भी उनका लक्ष्य है पूरा करें, हंसी खुशी से रहें और स्वस्थ रहें। तो भाई एक चीज़ मैं और आपसे कहूँगा कि पढ़ाई के साथ साथ अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। जब आप स्वस्थ रहेंगे तभी आप किसी भी टारगेट को भेद पाएंगे, किसी भी लक्ष्य को हासिल कर पाएंगे। तो स्वास्थ्य बहुत ज़रूरी है। कहते हैं हेल्थ is wealth, मतलब आपका स्वास्थ्य सही है तो सब कुछ सही है। भैया स्वास्थ्य पर भी ध्यान दीजिए, मैं आप लोगों से विनम्र आग्रह करूंगा। चलिए तो आते हैं नेक्स्ट सिद्धांत पर। आपका नेक्स्ट सिद्धांत है कि व्यक्तिगत भिन्नताओं का सिद्धांत। इस सिद्धांत के बारे में जानते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक बालक और बालिका का विकास अपना स्वयं का स्वरूप होता है और इस स्वरूप में व्यक्तिगत भिन्नता पाई जाती है। एक ही आयु के दो बालक या बालिकाओं के शरीर, मानसिक, सामाजिक आदि विकास में व्यक्तिगत भिन्नताओं को स्थित स्पष्ट दिखाई देती है और जो विकास के स्वरूपों में व्यापक व्यक्तित्व भिन्नता होती है। तो ये सब जो बातें हैं, ये सब जो पॉइंट्स हैं, किसने बताया है कि फिर से देख लेते हैं। जो व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत है, इस सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक बालक और बालिका का विकास अपना स्वयं का स्वरूप होता है और इस स्वरूप में व्यक्तिगत भिन्नता पाई जाती है। एक ही आयु के दो बालक या बालिकाओं के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक आदि विकास में व्यक्तिगत भिन्नताओं को स्थिति, स्थिति जो है, अवस्था जो है, स्पष्ट दिखाई देती है और विकास के स्वरूपों में व्यापक व्यक्तिगत भिन्नताएं होती हैं। यह किसने कहा है? इस ये चीज़ इम्पॉर्टेंट है कि विकास के स्वरूप में व्यापक व्यक्तिगत भिन्नताएं होती हैं। तो ये बात आपके स्किनर महोदय जी ने बताया है। किसने बताया है? स्किनर महोदय जी ने बताया है। जी बिल्कुल सही। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट पॉइंट है कि विकास जो है, एक सिद्धांत और है आपका विकास का वर्तुलाकार सिद्धांत। तो इसके बारे में जानते हैं थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या पूरा जानते हैं, जो आपके लिए ज़रूरी भैया, कोई भी पॉइंट छूटेगा नहीं, आप कमेंट में बता सकते हैं, कुछ छूटेगा तो ज़रूर बताइएगा। तो इस सिद्धांत के अनुसार विकास जो है लंबवत ना होकर वर्तुलाकार होता है। कैसा होता है? वर्तुलाकार होता है। और एक व्यक्ति सीधा चलकर विकास नहीं कर सकता, बल्कि आगे बढ़ेगा, उसके पश्चात पीछे आएगा और उसके पश्चात पुनः आगे बढ़ेगा। मतलब हमने आपसे पहले ही चर्चा की है जो विकास होता है भैया वो कंटिन्यू ऐसे स्पीड से नहीं बढ़ता जाता, वो ऐसा होता है कि कभी जैसे ऐसे चल रहा है तो कभी उसकी स्पीड जो है हाई हो जाएगी, इस तरह से चल रहा है तो कभी इस तरह हो जाएगी, मतलब बढ़ जाएगी, और कभी इस तरह हो जाएगी, कभी एकदम से इस तरह हो जाएगी, कभी इस तरह एकदम से टॉप पे चली जाएगी। तो ये चीज़ होता है। विकास तो हमेशा होता रहता है, बट उसमें बात क्या होती है भैया, वो आपका आप परिवर्तनशील है, वो आपके वातावरण, आपके जो है परिवार के परिवेश पर डिपेंड करता है कि लोग कैसे हैं, आप जैसा सोचते हैं वैसा सोचने वाले हैं। तो जाहिर सी बात है अगर ताल में ताल मिलाकर चलेंगे तो जाहिर सी बात है कि आप भैया जिस क्षेत्र में जाना चाहेंगे वहाँ आपका सुपर फास्ट रनिंग चलेगा। और अगर आपके लोग अपोजिट हैं, आपके विचार के लोग अपोजिट हैं, तो आपको डिप्रेशन में डाल देंगे। और डिप्रेशन में मैं कहता हूँ भाई कोई भी काम संभव नहीं है, होगा बस वही रिगिर रिगिर चलेगा जिसका कोई मतलब नहीं है। तो आइए आते हैं टॉपिक पर। आपका टॉपिक है भैया विकास का वर्तुलाकार सिद्धांत। तो इस सिद्धांत के अनुसार विकास लंबवत ना होकर वर्तुलाकार होती है और एक व्यक्ति सीधा चलकर किसी विकास नहीं कर सकता।
उसके आगे बढ़ेगा, फिर रुकेगा, फिर बढ़ेगा, ये चीज़ होता है। और वृद्धि और विकास जो है ये वंशानुक्रम और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है। क्या है? जो विकास और वृद्धि होती है ये वंशानुक्रम और वातावरण के जो है आंतरिक क्रिया, उसके अंदर की क्रिया का परिणाम है। और ये सिद्धांत का कहना है कि बालक विकास न केवल वंशानुक्रम और न वातावरण के कारण, अपितु वह विकास वंशानुक्रम और वातावरण का संयुक्त परिणाम है। यह सिद्ध किया जा सकता है कि वंशानुक्रम उन सीमाओं को निश्चित करता है जिनके आगे बालक का जो है विकास नहीं किया जा सकता। और इसी प्रकार जो है यह प्रमाणित किया जा चुका है कि जीवन के प्रारंभिक वर्षों में दूषित वातावरण, कुपोषण या गंभीर रोग जन्मजात योग्यताओं को कुंठित या निर्बल बनाती है, बना सकती है। तो इस सिद्धांत में यही सब बताया गया है कि भैया जो है निर्बल बना देती है। और यह जो है बताने वाले आपके कौन हैं? स्किनर महोदय जी हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि मस्तिष्क अधोमुखी क्रम या सेफेलोडोमल थ्योरी यह किसका है और इसमें क्या बताया गया भैया, आइए जान लेते हैं। बने रहिए फटाफट वीडियो के साथ और लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आप हर चीज़ समझ पाएँ। तो इस सिद्धांत के अनुसार बालक का विकास जो है सिर से पैर की तरफ होता है। किधर होता है भैया? सिर से पैर की तरफ होता है। और निकट से दूर का सिद्धांत का प्रॉक्सीडोमिल स्थल थ्योरी जो है, इस सिद्धांत के अनुसार विकास मध्य से बाहर की ओर एवं केंद्र से सिरों की ओर होता है, ये चीज़ होता है। और आपका नेक्स्ट जो सिद्धांत है उसको भी देखते हैं, वो है परंपरा संबंध का सिद्धांत। तो इस सिद्धांत के अनुसार बालक के शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक आदि के विकास परस्पर जो है संबंधित होते हैं। जब बालक का शरीर जो है विकास होगा शरीर में उसके, तो उसके साथ साथ भाषा विकास भी होगा, संवेगात्मक विकास भी होगा और उसकी रुचियों में परिवर्तन होगा, उसकी जो पसंद करने की क्षमता है, जो पसंद करता है उसमें भी परिवर्तन होगा। और शारीरिक संबंधित दृष्टिकोण जो होता है ये कथन है, और कथन भी आप पूछा जाता है, चाहे आपका सी टेट हो, यूपी टेट हो, एमपी टेट हो, राजस्थान टेट हो, हर जगह कथन बहुत इंपॉर्टेंट है। सो गाइस, कथन को थोड़ा सा केंद्रित होकर देख लीजिए तो सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएगी। तो शारीरिक संबंधी जो दृष्टिकोण व्यक्ति के विभिन्न अंगों के विकास में सामंजस्य और परस्पर संबंध पर बल देता है। तो ये क्या किसने बताया है कि वो जो है सामंजस्य पर बल देता है? तो आपके गैरिसन ने बताया कि जो है सामंजस्य और परस्पर संबंध पर बल देता है। कौन बल देता है? ये आपका शारीरिक संबंधित दृष्टिकोण जो होता है ये आपका इन चीज़ों पर बल देता है। और प्रत्येक विकासात्मक अवस्था में अंतर्निहित जो है खतरे होते हैं, ये चीज़ गैरिसन ने बताया।
तो ये जितने भी सिद्धांत थे आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। सो गाइस, वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें और सभी भाइयों का दिन शुभ हो, सभी अपने कार्य में सफल हों, इसी हार्दिक इच्छा के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। नमस्कार, जय हिंद, सत श्री अकाल मित्रों, जय हिंद।